चलिए आज के लेक्चर को शुरू करते हैं। आज जो कुछ रिमेनिंग है, जैसे कि टमाटर की राजधानी किसे कहते हैं, कहाँ पर कौन सा प्रोसेसिंग यूनिट है, ये आज के लेक्चर में हम करने वाले हैं, मेमोराइज करने वाले हैं। तो देखिए आप इन सबको कैसे याद रखेंगे। किसान शॉपिंग मॉल, ये तो आपको कॉमनली पता ही है कि राजनंदगांव और महासमुंद, महासमुंद वाला जो है वो प्रस्तावित है और राजनांदगांव वाला तो काफ़ी पहले से चल रहा है। तो ये चीज़ आपको याद रखना है, राजनांदगांव में है और महासमुंद। उसके अलावा टमाटर की राजधानी आप जानते हैं लुड़ेक, जो कि किसके अंतर्गत आता है, जशपुर में आता है, ठीक है। लुड़ेक जो है वो वहाँ से कौन सी नदी निकलती है, एक बार फिर से आप comment सेक्शन में बताइए। उसके अलावा टमाटर अनुसंधान केंद्र ये कहाँ है, ये मैनपाट में है। तो इसको आप ऐसे याद रखिएगा कि जैसे आप जानते हैं टमाटर की जो है वो बागानी फसलें हैं जो कि जशपुर साइड फेमस है, ठीक है, वहाँ पर काफ़ी ज़्यादा होता है। तो पाट प्रदेश में सबसे ज़्यादा मेन कौन सा है, तो मैनपाट। ऐसे करके आप इसको याद रखिएगा, ठीक है। आप जान जाएंगे कि जैसे टमाटर जो होता है वो पाट प्रदेश में सबसे ज़्यादा होता है। पूरे जितने भी पाट प्रदेश हैं उसमें सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट पार्ट कौन सा है, तो मैनपाट है। उसके अलावा देखेंगे चाय प्रसंस्करण केंद्र, तो ये कहाँ है, ये जशपुर में है। आपको कैसे याद आ जाएगा, क्योंकि जशपुर में चाय की खेती सर्वाधिक होती है। कैसे याद कराया था मैंने कि जब आपको थोड़ा लेजीनेस लगता है, आपको जोश, ठीक है, आपको एनर्जेटिक फील करना है तो चाय पी लेते हैं। चाय अधिकतर लोगों का फेमस फेवरेट होता है। उसके बाद यहाँ पर मत्स्य उत्पादन केंद्र, अनुसंधान केंद्र, अनुसंधान का मतलब होता है research सेंटर, ठीक है। तो ये है तेलीबांधा रायपुर, इसको भी आप याद रखिएगा। मरीन ड्राइव से आपको याद आ जाएगा तेलीबांधा। उसके बाद ये आप देखिए सेब बगान, पहला सेब बगान तो ये कहाँ है, मैनपाट। इसको आप कैसे याद रखेंगे, आप जानते हैं chhattisgarh का शिमला मैनपाट को कहा जाता है। तो वैसे आप याद रख सकते हैं कि हाँ शिमला है तो शिमला जो है वो सेब के लिए फेमस है, तो ऐसे आप याद रखिएगा। सिलफिली ये है सूरजपुर के अंतर्गत, जो कि क्षीर प्रसंस्करण केंद्र यानी कि दूध, ठीक है, मिल्क प्रोसेसिंग सेंटर, ये सूरजपुर। इसको आप ऐसे याद रख सकते हैं कि जैसे ही आप सिलफिली देख रहे हैं तो फिली यानी ऐसा आप सोचिए कि कुछ मिल्क वाला ड्रिंक है, ठीक है, आता है ना कुछ ऐसा, समझ लीजिए मिल्क वाला ड्रिंक है, फूड जितने जैसे जूस वगैरह आप पीते हैं ना, तो उस तरीके से कुछ ये कुछ ठंडा ठंडा कूल कूल ड्रिंक है सिलफिली, जो कि आपको एकदम कूल फील करा दे रहा है सिलफिली, ऐसे करके आप इसको याद रख सकते हैं। तो ये सूरजपुर ज़िले के अंतर्गत आता है। उसके अलावा फिर यहाँ पर कुछ नए प्रसंस्करण केंद्र बने हैं जो कि आपको अच्छे से याद रखना है। तो ये कोदो कुटकी, कोदो कुटकी को आप ऐसे याद रखिएगा, ये सिंगरभट्ट ये कांकेर ज़िले के अंतर्गत आता है। इसको आपको ऐसे याद रखना है, जैसे देखो यहाँ पे क क क क अक्षर की आवृत्ति यहाँ पे बार बार हो रहा है, बार बार रिपीट हो रहा है, तो राइमिंग वर्ड्स हो रहा है ना कि अगर आपको सिंगर बनना है तो आपको कम से कम वर्ड्स अक्षर के साथ खेलने आना चाहिए, ठीक है। ऐसा नहीं कि आप कुछ भी सॉन्ग बना रहे हैं, आपको आना चाहिए कि क क क की यहाँ पर रिपीटेशन हो रहा है तो आप सिंगर बनने के लायक हैं। ऐसे करके आप इसको याद रख सकते हैं, सिंगर भट्ट।
उसके बाद यहाँ पर लाख, लाख प्रोसेसिंग सेंटर यानी कि लाख प्रसंस्करण केंद्र कहाँ बनाया जा रहा है? नवा गांव रायपुर, अरे सॉरी ये कांकेर में है। इसको आप ऐसे याद रखेंगे, कैसे याद रखेंगे? अगर आपके पास लाखों रुपीज़ आ जाए, आपके पास बहुत सारे लाखों में रुपए आ जाए, तो आप नवा गांव बसाएंगे, एक नया गांव बसाएंगे, एक नया शहर बसाएंगे, या फिर आप ऐसा भी सोच सकते हैं नया घर लेंगे, नई गाड़ी लेंगे, ऐसे करके आप इसको याद रखिएगा, नवा गांव। उसके बाद देखिए हर्रा, हर्रा प्रसंस्करण केंद्र कहाँ है? ये भी कांकेर के अंतर्गत है। इसको आप ऐसे याद रख सकते हैं कि, कि आप सभी की इच्छा है कि धरती जो है वो हरी भरी हो, हरा भरा ग्रीनरी किसको पसंद नहीं आता, सभी की इच्छा होती है कि वो एक मतलब हरे भरे माहौल में रहें, ठीक है, ऐसे करके आपको इसको याद रखना है। उसके अलावा मिर्च का आप कैसे याद रखेंगे? ये जशपुर में है, ठीक है। अब आप जानते हैं chhattisgarh वालों को पाताल चटनी यानी कि जो टमाटो चटनी ये काफ़ी पसंद होता है, तो आप ऐसा सोचिएगा जब टमाटो जशपुर साइड ज़्यादा अच्छा होता है, ठीक है, भले रिसर्च सेंटर मैनपाट में है, तो जहाँ टमाटो वहाँ पे मिर्ची, ऐसे करके आपको सोचना है। सैलेड में भी काम आएगा मिर्च, तो वैसे ही करके आप याद रखिएगा, ठीक है। टमाटर की राजधानी लुड़ेग, लुड़ेग रायगढ़ में है, तो मिर्च भी वहीं पास में होना चाहिए, तो मिर्च प्रसंस्करण केंद्र कहाँ होगा? ये लोरा। उसके अलावा फिर यहाँ पे मक्का का आप कैसे याद रखेंगे? ये है आपका कोंडा गांव, ठीक है, कोंडा गांव, इसको भी याद रखिएगा। कोंडा गांव और दंतेवाड़ा में मक्का की बहुत ज़्यादा खेती होती है, जहाँ खेती ज़्यादा होगी वहीं तो प्रोसेसिंग सेंटर बनाएंगे ना, तो ऐसे करके आप इसको याद रख सकते हैं। प्रसंस्करण केंद्र कहाँ है? कोंडा गांव, ठीक है, गांव में ही, जैसे आपको पता है राजनांदगांव खेती के मामले में आगे है, तो जब राजनांदगांव आगे है तो कोंडा गांव भी तो आगे रहेगा ना, दोनों के ही नाम में ही गांव आ रहा है, ऐसे करके आप इसको याद रख सकते हैं। उसके अलावा फिर महुआ, महुआ का कहाँ पे? तो ये महुआ जो है ये राजनांदगांव, इसको आप कैसे याद रख सकते हैं? ठीक है, इसको आप ऐसे याद रखिएगा कि गांव, नाम में ही गांव है, ठीक है, दिन भर काम करके महुआ से जो ड्रिंक बनता है काफ़ी फेमस है गांव वगैरह में, तो वैसे आप याद रख सकते हैं कि हाँ गांव में मतलब ज़्यादा इसका यूज़ है। उसके अलावा ये जो ट्रिक्स है सब काल्पनिक है, इसका लेना देना कुछ रियलिटी से नहीं है, आप बस याद रखने के लिए ऐसे याद रख सकते हैं, या फिर ऐसा भी सोच सकते हैं कि मतलब गांव से। उसके अलावा हाईटेक गुड़ फैक्ट्री, जहाँ पर गन्ना ज़्यादा होगा वहीं पर तो गुड़ की फैक्ट्री बनेगी ना, तो ये कबीर धाम, इसको आप याद रखिए कहाँ पे, ये कबीर धाम। तो इस तरीके से जो भी प्रोसेसिंग सेंटर है उसको आप याद रखिएगा, कभी भी आपको अगर एमसीक्यू में पूछा जाए तो आप उसको सही बताएंगे। चलिए फटाफट से आप क्वेश्चन ऑफ द डे का आंसर दीजिए, जिससे कि आप ये सेल्फ एनालिसिस कर पाएंगे कि आपको याद हुई हैं चीज़ें कि नहीं। सबसे पहले आप यहाँ पर बताएंगे, ठीक है, कि हर्रा प्रोसेसिंग सेंटर मतलब कि हर्रा प्रसंस्करण केंद्र कहाँ पर, ठीक है। उसके अलावा फिर आपको यहाँ पर बताना है, ठीक है, कि लाख प्रसंस्करण केंद्र कहाँ पर है।
ये दोनों क्वेश्चन का आंसर आपको देना है। अगर आपको ट्रिक से याद हुआ है तो आप इसका तुरंत लिख लेंगे, और नहीं याद हुआ है तो फिर दोबारा से वीडियो देखिए और दोबारा से याद करिए। ठीक है, इस वीडियो में इतना ही। धन्यवाद आप सभी को।